Back to this YouTube channel. आज के वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक Forestry का पढ़ने वाले हैं, जो कि है layering. ये एक मेथड है एसेक्सुअल प्रोपागेशन का। इसका पहला जो मेथड था कटेज, वो हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं। अभी हम layering के बारे में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ग्राफ्टिंग के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। What is layering? Layering में अगर आप बेसिकली एकदम सिंपल लैंग्वेज में आप समझें तो हम इसमें क्या करते हैं कि जैसे अगर मान लीजिए ये प्लांट है, प्लांट का मान लीजिए ये स्टेम है, इसको हमने इस तरह से किया और यहाँ पे हमने मिट्टी डाल दी। मिट्टी डालने से क्या हो जाएगा, यहाँ पे रूट्स ग्रो हो जाएंगे। अब ये हमें रूट्स मिल गए तो इसी को ही हम क्या कर देंगे, जा कर के हम कहीं भी ग्रो कर देंगे और इससे क्या हो जाएगा, प्लांट करने से कि हमें एक नया प्लांट मिल जाएगा। तो बेसिकली यही होती है layering की प्रोसेस। तो आप इसका डेफिनेशन देख लीजिए। Layering is the development of roots on stem while it is attached to parent plant. Parent plant का मतलब कि जैसे अगर मान लीजिए ये हमारे पास प्लांट है और इसके स्टेम को हमने यहाँ पे सॉइल में डाल दिया और इसमें रूट्स हमने ग्रो कर लिया, तो यही चीज़ है layering. आपको I hope so definition clear हो गई होगी कि यहाँ पे हमने रूट का डेवलपमेंट किया है और कब किया है कि जब ये अपने पेरेंट प्लांट से अटैच है। तो यही चीज़ क्या कहलाती है, layering कहलाती है। In order to develop roots from living stem, small incision is made on the bark. Bark का मतलब क्या होता है कि जैसे अगर हम लोगों ने ये स्टेम को यहाँ पे मिट्टी में डाला है तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ी कटिंग कर देते हैं ताकि वहाँ से क्या हो जाएगा कि उसके सेल्स का जो अपर लेयर है वो पूरा क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे हम थोड़ा सा कटिंग जो है कर देते हैं। इससे क्या होता है कि हमें जो, ये जो प्रोसेस है वो थोड़ा ईजिली हो जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर हम करते हैं तो ये जो डाउनवर्ड फ्लो है वो थोड़ा इस पॉइंट पे रुक जाता है, तभी जा कर के वहाँ पे रूट्स जो है वो ग्रो होते हैं। तो ये जो पॉइंट है जहाँ पे भी हमने कट लगाया है तो वहीं पे ये जो रूट्स है वहाँ पे ये ग्रो हो जाते हैं। और उसके बाद देखिए ये आपको पता है कि यहाँ पे रूटिंग जब हो जाती है उसको हम कट आउट करके कहीं पे भी प्लांट कर देते हैं। तो इस तरह से कट layering की प्रोसेस होती है। layering की बहुत सारे टाइप्स हैं, हम एक एक करके टाइप्स को देखेंगे, समझेंगे, तो आप समझते चलिए, वीडियो को एंड तक देखिए। होप सो आपके लिए ये वीडियो जो है वो यूज़फुल साबित हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे इसके कुछ लिमिटेशन भी हैं। सबसे पहले इसके लिमिटेशन देख लेते हैं कि ये जो है हर एक प्लांट में नहीं हो सकता, इसके लिए कुछ स्पेसिफिक प्लांट होते हैं, वहीं पे ये प्रोसेस जो हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये वैसे प्लांट्स के लिए सूटेबल है जिनका कि ब्रांचेस क्या लो है। अगर जैसे मान लीजिए हमें प्लांट का ब्रांच को इस तरह से मिट्टी में ग्रो करना है, अब अगर मान लीजिए ब्रांच ही बहुत ज़्यादा ऊपर है तो हम इस तरह का कर पाएंगे क्या? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो ये जिसका नीचे में ब्रांचेस होते हैं उसी वहीं पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ प्लांट जो है वो प्रोड्यूस कम हो सकता है। जैसे कटिंग में हमने क्या देखा, जितने पार्ट्स को हम कट करके अलग-अलग उगाना चाहें तो हम बहुत सारे पार्ट्स को ऐसे कट कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, नंबर ऑफ प्लांट्स जो है वो हमें कम मिलेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो बहुत थोड़ा सा प्लांट का केयरिंग अच्छे से करनी पड़ती है। After care of plant is more essential to maintain the plant survival. जैसे कि अगर हम लोगों ने रूट्स ग्रो कर लिया तो ऐसा नहीं कि हमारा काम खत्म है, इसके बाद भी हमें और बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है। उसके बाद नेक्स्ट को देखते हैं यहाँ पे टेक्निक। टेक्निक मतलब कि अब हम यहाँ पे टाइप्स पढ़ेंगे कि कौन कौन से टाइप्स हैं यहाँ पे layering की। तो सबसे पहले देखिए ग्राउंड layering। ग्राउंड layering मतलब कि जैसा मैंने बताया ना सिंपली कि हमें यहाँ पे सॉइल डाल देना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट्स ग्रो हो जाएंगे। तो यही इसी चीज़, यही चीज़ होती है ग्राउंड layering. हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सबसे जो सिंपल layering ग्राउंड layering. अब इसके भी दो टाइप्स होते हैं, आप फिगर से देखिए तो आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो गई चीज़ें। तो जैसे देखिए ये है सिंपल layering, सिंपल layering है, और उसके बाद अगर ये है कि कंपाउंड layering. कंपाउंड का मतलब आपको पता ही है, कंपाउंडिंग एक से दो, दो से तीन, इस तरह का उसको हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड बोलते हैं, या फिर इसको सर्पेंटाइन भी आप बोल सकते हैं। तो जो सिंपल layering होगी उसमें क्या है कि सिंपली आपने इस स्टेम को लिया है और आपने यहाँ पे हुक लगा दिया है और यहाँ पे आपने क्या है कि यहाँ पे ही रूट्स जो है हमारे ग्रो होंगे। तो ये क्या होगा, सिंपल layering. उसके बाद अगर कंपाउंड layering हम बोलते हैं तो यानी कि समझ लीजिए जो भी इसका रूट्स है उसको एक बार, दो बार, तीन बार, यानी यहाँ से हम देखिए एक प्लांट, दो प्लांट, तीन प्लांट, इस तरह के कई सारे प्लांट्स हम यहाँ से ले पा रहे हैं। तो ये होती है सिंपल layering और ये होती है कंपाउंड layering. ये दोनों ही ग्राउंड layering के अंतर्गत आती है। तो इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हाँ, इसका डेफिनेशन, डेफिनेशन आप लोग ईजिली इसको रीड आउट करके अच्छे से समझ सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हम स्मॉल स्टोन्स भी रख देते हैं ताकि वो अच्छे से एक ही जगह पे सेट रहे। उसके बाद ये जो लगभग इसमें रूट्स निकलने में टू मंथ्स का समय लगता है। ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप इस तरह का प्रोसेस करेंगे तो एकदम से तो उसमें रूट्स नहीं आ जाएंगे, टाइम इसमें लगेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ब्रांच से, ठीक है, उसमें हम क्या कर सकते हैं, सिंगल ब्रांच से सिंगल प्लांट ले सकते हैं, या फिर अगर आप कंपाउंड वाला कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं एक ब्रांच से आप मोर देन वन प्लांट भी आपको मिल जाएगा। तो देख लीजिए ये क्या है कि इसके, ये जो प्रोसेस है layering की वो गवावा में हम कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ये सर्पेंटाइन जो नेक्स्ट टाइप का है कंपाउंड layering, उसके बारे में दिया हुआ है कि आप एक सिंगल ब्रांच से किस तरह से मोर नंबर ऑफ प्लांट जो है वो ग्रो कर सकते हैं। सो, ये सारी चीज़ें हैं ग्राउंड layering के बारे में। अब इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं trench layering and tip layering. पहले आप इसका फिगर देख लीजिए तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ट्रेंच layering में हम बेसिकली क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए ये प्लांट है, ठीक है, इसको हमने क्या कर दिया थर्टी डिग्री में ये है। अब उसके बाद इसको सिंपली इस टाइप का ले डाउन कर देते हैं ताकि ये क्या हो जाए कि सॉइल में इस तरह से हो जाए। अब इसके बाद उसके ऊपर क्या है, हल्का हल्का सॉइल जो है ये कर दिया जाता है। इसमें क्या होता है, फिर रूट्स ग्रो हो जाते हैं। फिर हम सिंपली ये जो प्लांट आप दिख रहे हैं, आपको दिख रहे हैं, इसको हम फिर अलग कर लेते हैं। अलग करके फिर हम इसको कहीं भी प्लांट कर देते हैं। आई होप सो आप लोगों को फिगर देख करके what is trench layering clear हो गया होगा। बट फिर भी जिनको नहीं क्लियर हुआ है आप थोड़ा सा इसके बारे में थ्योरी देख लीजिए, फिर आई होप सो आप लोगों को ये क्लियर हो जाएगा। इसे हम एरियोलेशन layering भी कहते हैं, तो इसका ये दूसरा नाम है, इसको आप याद रखिएगा। इसमें बेसिकली हम कर क्या रहे हैं कि नए शूट्स जो है उसको इंड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसा जो पेरेंट प्लांट होता है वो थर्टी टू फोर्टी डिग्रीज में क्या होता है, अलाइन होता है, और ताकि इससे क्या हो जाए कि थोड़ा इजी वे में वहाँ जब हम उसको सॉइल से कवर कर देंगे फिर उसमें से नए जो शूट्स हैं वो निकल जाएंगे। नए शूट्स मतलब इसी को हम फिर नेक्स्ट जगह प्लांट कर देंगे। तो जब ये रूटेड मतलब कि जब इसमें नए शूट्स जो है डेवलप हो जाएंगे फिर उसको हम डिटैच कर देंगे। डिटैच मतलब उसमें निकाल करके हम उसको पेरेंट प्लांट से निकाल करके कहीं भी उसको प्लांट कर देंगे। अब इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं what is tip layering. Tip layering, इसमें आप, आप इसको भी फिगर से आप पहले देखिए तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। टिप layering में हम क्या कर रहे हैं कि ये मान लीजिए ये आपका स्टेम है, इसका जो टिप है इसको आप सॉइल में डाल करके यहाँ पे क्या कर दे रहे हैं, इसको कवर कर दे रहे हैं, और यहाँ पे जब रूट्स डेवलप होंगे तो ये टिप layering भी होगी। आप जितने भी layering के टाइप्स पढ़े हैं आप उसका पहले जो स्टार्टिंग वर्ड है उसको आप देख करके आप अच्छे से याद रखिए। टिप का मतलब कि ये टिप होता है तो इसको आपने ज़मीन में डाला है मतलब कि टिप layering हो जाएगी। तो इसको भी आप देखिए इसके बारे में थोड़ी बहुत थ्योरी कि इसमें क्या करते हैं, स्मॉल होल करते हैं, ठीक है, थोड़ा डीप। उसके बाद इसमें जो टिप है उसको हम डायरेक्ट डाल करके उसको हम सॉइल से फिल कर देते हैं। ये जो टिप है वो धीरे धीरे करके ग्रो होगा और इसमें क्या आएगा कि छोटे छोटे जो रूट्स हैं वो डेवलप होंगे। जब ये हो जाएगा फिर उसके बाद हम उसको वहाँ से डिटैच करके उसको भी अलग से कर लेंगे। तो इसकी ब्लैकबेरीज के लिए एग्जांपल है टिप layering के लिए। इसके बाद नेक्स्ट टाइप है mound layering. What is mound? आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन में पढ़ा है माउंड ऑफ डेथ, मतलब कि मौत का टीला। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं सॉइल से हमने इस तरह से कवर कर दिया, तो ये भी क्या है, माउंड है। तो माउंड layering आप हर एक चीज़ को क्या है उसके नाम से आप याद रखिएगा, नाम से समझिएगा। तो अगर हमने यहाँ पे सॉइल से ढक दिया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे रूट्स जो है वो आ गए हैं। अब ये जो रूट्स आपको दिख रहे हैं यहाँ पे ऑल ओवर ये जो रूट्स हैं इनको हम फिर क्या करेंगे, डिटैच करके हम इसको यूज़ कर लेंगे नए प्लांट को बनाने में, प्लांट करने में। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले जो प्लांट है उसको हम एक इंच जो अबव सॉइल, मतलब यहाँ पे हमें रूट्स अगर ग्रो करने तो हमें क्या है उसको थोड़ा सा यहाँ पे कट करना पड़ेगा, ठीक है, उसको हम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे उसको जो यहाँ पे नए शूट्स फिर निकलना स्टार्ट होंगे। और इसमें क्या है कि हम यहाँ पे जैसे ही वो थोड़ा बहुत यहाँ पे से ग्रो होना स्टार्ट होगा, फिर हम उसमें ये सॉइल की कवरिंग कर देंगे। सॉइल की कवरिंग करने से क्या हो जाएगा कि उसको हेल्प मिलेगा फिर और ग्रो होने में। रूट्स जब फिर डेवलप होंगे, ठीक है, धीरे धीरे करके डेवलप होने लगेंगे, फिर हम इस लेयर्स को हटाएंगे और उसके बाद फिर इनका हम यूज़ कर लेंगे। तो माउंड layering जो है वो एप्पल के प्लांट में हम यूज़ करते हैं, तो आप इसको याद रखिएगा कि इस प्रकार से हम ये माउंट layering करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे एयर layering. Air layering, layering आप नाम से समझ सकते हैं कि एयर में हम layering कर रहे हैं, कोई भी ब्रांच है उसमें क्या करें, थोड़ा सा कट करके उसमें हम उसको कवर कर दे रहे हैं। फिर जब वहाँ पे रूट्स डेवलप हो जाएंगे तो फिर हम उस रूट्स का यूज़ कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं, इसको भी आप पहले फिगर से देख लीजिए तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, ये इसका एयर layering का फिगर है। तो देखिए जैसे ये है, ठीक है, बार्क को हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया। जैसे ये है, मान लीजिए आपका कोई भी स्टेम है, इसमें हमने क्या किया, इसको हटा दिया। बार्क का मतलब क्या होता है, आपको मैंने स्ट्रक्चर पढ़ाया था। तो जैसे ये इनर बार्क और ये आउटर बार्क, जो आउटर ये लेयर है, तो इसको देखिए हमने इस तरह से हटा दिया। यहाँ पे हमने सॉइल को डाल दिया, सॉइल को डालने के बाद इसको हमने कवर कर दिया। तो कवर करने से क्या हो जाएगा कि इसको बाहर का इन्वायरमेंट बस कवर रहने से ये ठीक रहेगा, इसलिए हमने इसको कवर कर दिया। अब इसको जब हम बहुत टाइम, थोड़े टाइम के बाद जब खोलेंगे, महीने दो महीने के बाद, तो यहाँ पे रूट्स थोड़े डेवलप हो जाएंगे। फिर इसको हम निकाल लेंगे और इसको हम कहीं भी प्लांट कर देंगे। तो इस तरह से एयर layering होती है। इसके बारे में भी थोड़ी बहुत थ्योरी हम देख लेते हैं। इस मेथड में हम क्या करेंगे कि ए, एरियल स्टेम आप देख रहे हैं कि स्टेम को किस तरह से हम लोगों ने किया है। इसमें टू थ्री सेंटीमीटर बार्क है, उसको हम थोड़ा सा कट कर लेंगे, थोड़ा सा वहाँ पे क्या स्क्रैच लगा देंगे। फिर उसके बाद जो इंजर्ड पोर्शन है उसको हम सॉइल के साथ कवर कर दे रहे हैं, रैप कर दे रहे हैं। उसके बाद हम उसमें पॉलीथीन शीट जो है लगा दे रहे हैं। अब उसके बाद यहाँ पे हम बीच-बीच में थोड़ा पानी भी स्प्रे करते रहेंगे, क्योंकि हमने देखा है कि मॉइस्चर जो है वो प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर जब वहाँ पे रूट्स निकलने लगेंगे, फिर हम उसको क्या करेंगे कि उसको अच्छे से डेवलप करेंगे फिफ्टीन डेज़ के बाद। फिर हम इस तरह से उसको मदर ट्री से सेपरेट कर लेंगे। तो ये है layering, एयर layering के बारे में बातें। I hope so आप लोगों को लेयरिंग्स के जितने टाइप्स हैं अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इसमें क्या है, आप लोगों को सिर्फ एमसीक्यू वाला पेपर देना है, तो आप एकदम ज़्यादा डेफिनेशन पे, थ्योरी पे मत ध्यान दीजिए। बस आप चीज़ें क्लियर करते जाइए कि हाँ आपको ये चीज़ पता है, आपको ये चीज़ आती है। रीड करते रहिए, क्योंकि आप लोगों को इसको एमसीक्यू में ही याद रखना है, एमसीक्यू में ध्यान रखना है। तो ये कुछ और फिगर्स हैं air layering, mound layering, tip layering के की। ये कुछ और फिगर्स हैं tip layering, mound layering, air layering की, तो आप ये देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है ग्राफ्टिंग, जिसको कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। थैंक यू एवरीवन, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम ग्राफ्टिंग के बारे में पढ़ेंगे।